नमस्ते, आज की कहानी है क्लेम। इसके लेखक है मोहन राकेश। नई पीढ़ी के साहित्यकार मोहन राकेश जी का जन्म अमृतसर में हुआ। भारत विभाजन की पीड़ा को इन्होंने बहुत ही नज़दीक से देखा और भोगा है। भारत विभाजन की कई कहानियाँ आपने पढ़ी होंगी, उनमें से ये एक कहानी है जिसमें आप देखेंगे कि साधु सिंह जो नायक है उसकी त्रासदी केवल उसकी ना होकर ऐसा प्रतीत होता है पूरे देश की त्रासदी ही व्यक्त की जा रही है। अपना घर परिवार, धन दौलत, ज़मीन जायदाद छोड़कर जो लोग भारत आए या पाकिस्तान चले गए, उन सब के त्रासद जीवन का मानो साधु सिंह यहाँ प्रतिनिधित्व कर रहा है। इस कहानी को समझने के लिए हमें भारत विभाजन के उस काल में कुछ समय के लिए जाकर देखना समझना होगा कि किस तरह की त्रासदी को लोगों ने भोगा था। भारत विभाजन की पीड़ा को लेखक ने स्वयं देखा और भोगा है, नज़दीक से देखा है। अमृतसर में रहते थे और अमृतसर भारत का, भारत पाकिस्तान की सीमा पर स्थित है। तो भारत पाकिस्तान की सीमा पर जो भी क्षेत्र हैं, जो भी गांव देहात उस समय, उस समय जो लोग थे, उन्होंने सबसे अधिक इस त्रासदी को भोगा है। यूँ तो पूरे देश में ही बवाल मचा हुआ था, लेकिन लेखक ने इस पीड़ा को नज़दीक से देखा और भोगा है, इसलिए उनकी कहानियों में यह दर्द गहराई से साकार हुआ है। भारत विभाजन की कुछ अन्य कहानियां हैं, प्रसिद्ध कहानियां, जो आप मेरे चैनल पर देख सुन सकते हैं, जिनमें अमृतसर आ गया है, अमृतसर आ गया भीष्म साहनी जी की लिखी हुई है, अज्ञेय जी की लिखी शरणदाता है, और मोहन राकेश जी की एक और कहानी है मलबे का मालिक। तो इस तरह से क्लेम कहानी में भी उन सभी लोगों की त्रासदी को साधु सिंह व्यक्त कर रहा है जो अपना घर परिवार, धन दौलत, ज़मीन जायदाद छोड़कर भारत आ गए थे या पाकिस्तान चले गए थे। हाल ही में एमडीएच के ओनर महाशय जी की मृत्यु हुई है और उनके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा कि किस तरह से वे भारत विभाजन के समय बहुत ही कम पैसे लेकर यहाँ पर पहुँचे थे और उन्होंने तांगा चलाकर अपना जीवन यापन शुरू किया था। तो इस तरह से बहुत से लोग यहाँ आकर जब भारत में आ गए थे, अपना सब कुछ छोड़कर, कितने समृद्ध थे वहाँ पर, उनके पास ज़मीनें थीं, अच्छे घर थे, लेकिन सब कुछ छोड़कर उन्हें भारत विभाजन के समय यहाँ आना पड़ा और अपने जीवन यापन के लिए रिक्शा चलाकर या इक्का चलाकर, तांगा चलाकर, इस तरह के अन्य छोटे-छोटे काम करके उन्होंने उन्हें अपना जीवन यापन शुरू करना पड़ा। तो इसी तरह से यहाँ कहानी में एक पात्र है साधु सिंह, जो तांगा चलाकर अपना जीवन यापन कर रहा है।
क्लेम अंग्रेजी का शब्द है, इसका अर्थ है दावा, अपना अधिकार या हक मांगना। किसी भी चीज़ पर आप क्लेम करते हैं, इसका अर्थ है कि आप उस पर दावा कर रहे हैं कि ये आपकी है, आप अपना अधिकार मांगते हैं। और जब किसी दुर्घटना या कोई ऐसा प्रसंग हो जाता है जिसमें सरकारी तंत्र की जिम्मेदारी है आपकी सुरक्षा, तो उस समय आप सरकार से क्लेम करते हैं। या इंश्योरेंस आपने किसी चीज़ का कराया, आपका कोई नुकसान हो जाता है तो आप क्लेम करते हैं। इंश्योरेंस के संदर्भ में हमने अक्सर इस शब्द को सुना है। किसी दुर्घटना या प्रसंग पर क्लेम करने पर व्यक्ति को सरकार की ओर से मुआवजा मिलता है। देश विभाजन की घटना भी इस तरह से हुई कि पूरे देश की त्रासदी बनी और उससे प्रभावित लोगों को अधिकार दिया गया कि वे सरकार से क्लेम करें, मुआवजा मांगें। तो उस समय जो लोग वहाँ से यहाँ आ रहे थे उन्हें एक फॉर्म भरना होता था और क्लेम्स के दफ्तर बने हुए थे जहाँ व्यक्ति जाकर अपने क्लेम की डिमांड कर सकता है, उसकी मांग कर सकता है। तो क्लेम के जो फॉर्म थे उनमें आपको भर के देना होता है कि आप कितनी ज़मीन जायदाद छोड़ कर आए हैं और कितना आपको मुआवजा मिलना चाहिए। आप अपनी तरफ से लिखते थे, फिर सरकार तय करती थी, तंत्र तय, सरकारी तंत्र तय करता था कि आपको कितना दिया जाना चाहिए। तो यहाँ इस कहानी को लिखने का उद्देश्य एक तरफ तो साधु सिंह और उसके जैसे लोगों की त्रासदी पर प्रकाश डालना है, दूसरा लोगों की स्वार्थी संकुचित प्रवृत्ति को दर्शाना है जिन्होंने असत्य के मार्ग से क्लेम पाने की करामात दिखाई, और दूसरा उन लोगों के बारे में बताना जो क्लेम के दफ्तर के चक्कर काटने वाली जनता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। क्लेम की प्रक्रिया, शासन तंत्र की खामियां और साथ में जो सच्चाई, मानवता, प्रेम, बंधुता जैसे मूल्य हैं उनमें आने वाली गिरावट, इनके बारे में भी बताना कि इनका क्लेम कौन भरेगा। पाठ परिचय के बाद कहानी को समझना बहुत आसान होगा। जहाँ कहीं कठिन शब्द होंगे उनका अर्थ मैं बताती जाऊंगी। आइए शुरू करते हैं कहानी क्लेम। प्रस्तुति अल्पना वर्मा। इस कहानी के लेखक हैं श्री मोहन राकेश और मैं यहाँ इस कहानी का ऑडियो वर्जन दे रही हूँ। आपके पास अगर बुक है तो आप पुस्तक खोलकर इस कहानी को पढ़ते हुए और मुझे सुनते हुए कहानी को समझिए। कहानी शुरू करते हैं।
अड्डे से तांगा चला तो उसमें कुल तीन ही सवारियां थीं। अड्डा जहाँ पे तांगा स्टैंड करता है, तांगा स्टैंड, जैसे हम बस अड्डे जहाँ बस रुकती हैं बस स्टैंड बोलते हैं, तो इसी तरह से अड्डा जहाँ पे तांगे रुकते हैं। तो वहाँ से तांगा चला तो उसमें कुल तीन ही सवारियाँ थी। एक तांगे में चार सवारियाँ ले जा सकती हैं। दूर से बस आती दिखाई ना दी जाती तो साधु सिंह कुछ और देर रुककर चौथी सवारी का इंतज़ार करता, पर बस के आते ही तांगे में बैठी सवारियाँ उतरकर बस में चली जाती थीं, इसलिए बस के अड्डे पर पहुंचने से पहले ही तांगा निकाल लेना ज़रूरी हो जाता था। बस के आने तक सवारियां कितनी ही उतावली मचाएं, वह पूरी चार सवारियां लिए बिना अड्डे से बाहर नहीं निकलता था। बस कचहरी से मॉडल टाउन तक के पाँच पैसे लेती थी, इतना ही किराया था। उन दिनों पैसे की वैल्यू थी। एक पैसा, दो पैसा, पाँच पैसे, आना, ये सब करेंसी थी। सौ पैसे में सोलह आने होते थे, तो सोलह आने का एक रुपया यानी सौ पैसे। बस के आने तक सवारियां कितनी ही उतावली मचाएं, पूरी चार सवारियां लिए बिना अड्डे से बाहर नहीं निकलता था। और बस जो है वो कचहरी से मॉडल टाउन तक के पाँच पैसे लेती थी, इसलिए तांगे भी पाँच पाँच पैसे में ही जाते थे। पूरी सवारियां हों तो कहीं पाँच आने पैसे बनते थे, नहीं तो घोड़े को सवा मील दौड़ा कर भी दस या पंद्रह पैसे ही हाथ आते थे। आज सुबह से उसने मॉडल टाउन के तीन फेरे लगाए थे, मगर अभी उसकी जेब में सत्रह आने भी जमा नहीं हुए थे। मैंने बताया सोलह आने का एक एक रुपया होता है। जून की चिलचिलाती धूप में वैसे ही घोड़े का दम निकल रहा था, इसलिए दस दस पैसे के लिए उसे दौड़ाना अकलमंदी नहीं थी। मगर इसके सिवा कोई चारा भी नहीं था। गर्मी में सवारी ऐसे ही कम निकलती थी, फिर मुकाबला यानी मुकाबला कंपटीशन बस से था, जो कचहरी से मॉडल टाउन तक पहुंचने में पाँच मिनट भी नहीं लेती थी। चल अफसरा, अफसरा उसके घोड़े का नाम है, चल अफसरा तेरे सदके चल। वह खड़ा होकर लगाम को घुमाता हुआ उसे चाबुक का काम लेने लगा। धोबी मोहल्ला पार करने तक उसे आशा थी कि शायद रास्ते में कोई सवारी मिल जाए, मगर ड्योढ़ियों से ऊँघती दो तीन धोबिनों को छोड़कर सारा मोहल्ला सुनसान था। मोहल्ले से निकलकर उसने लगाम ढीली छोड़ दी। पीछे से बस आ रही थी, इसलिए पीछे सीट पर बैठी स्त्री झल्लाने लगी। बैठते वक्त तो आ, मिन्नत तरसा करके बैठा लेते हो और चलाते इस तरह हो जैसे सड़क का मुआयना करने निकले हो। इतनी ही देर लगानी थी तो हमसे पहले कह देते, हम बस में बैठ जाते। हमें इतना ज़रूरी काम है, नहीं तो हमें इतनी गर्मी में घर से निकलने की क्या पड़ी थी। तो उसके तांगे पर जो सवारियां थीं उनमें से एक, तीन सवारियां थीं, एक स्त्री थी जिसने ये बात कही। साधु सिंह उचक कर बांस पर ज़रा और आगे हो गया।
और जल्दी जल्दी लगाम को झटकने लगा। चल तुझे ठंड पड़, तेरी जवानी के सदके, चल चल गोली की चाल, माई बीवी नाराज़ हो रही है, चला चल तेरी खैर, अफसरा मार दे हल्ला ताक। तो इस तरह से घोड़े को आवाज़ें देता हुआ वह उसे तेज़ चलने के लिए कह रहा है। मगर लगाम के झटके खाकर भी अफसरा की चाल तेज़ नहीं हुई। वह दो बार इधर उधर सिर झटक कर अपनी चाल चलता रहा। बस हॉर्न बजाती पीछे से आई और धूल का बवंडर छोड़कर आगे निकल गई। देखा, निकल गई ना बस, कहता था बस से पहले पहुंचाऊंगा। वह स्त्री फिर बोली। साधु सिंह जवाब न देकर लगाम को झटकता रहा और अफसर लगाम की परवाह किए बिना अपनी ही चाल चलता रहा। अफसर साधु सिंह के घोड़े का नाम है, जिसे वो प्यार से कभी-कभी अप्सरा भी कह देता है। सवा मील कोई ज़्यादा रास्ता नहीं था, ज़्यादा लंबा रास्ता नहीं था। सूरज ढलने के बाद यही रास्ता चुटकियों में पार हो जाता था, मतलब बहुत जल्दी पार हो जाता था जब बहुत अधिक गर्मी नहीं होती थी। मगर उस वक्त तो भरी दोपहरी थी, जून का महीना था और आसपास कहीं छाया नजर आती भी थी तो बहुत सिमटी सिमटी और वीरान सी। कोलतार या तालकोर की सड़क जगह जगह से पिघल गई थी, इतनी अधिक गर्मी पड़ रही थी। आसपास के डेढ़ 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 मीन्स वन एंड हाफ, डेढ़ डेढ़ आदमी गहरे छप्पड़ सूख गए थे। डेढ़ आदमी गहरे मतलब इतनी गहराई थी उसमें, लगभग आठ नौ फीट होगी, और इतने गहरे तालाब भी सूख गए थे। छप्पड़ तालाब को कहते हैं। साधु सिंह सोचने लगा कि अभी तो गर्मी की शुरुआत ही है, आगे चलकर जाने क्या होगा। चल राजा, चल पुत्रा, तेरी जान की खैर, तेरी सलामती की बरकत, खा जा गम, आ, खा जा गम और चला चल गोली की चाल, तेरी माँ के दूध की खैर। तो ये सब बातें वो कह रहा है उसको हाँकते हुए, घोड़े को हाँकते हुए कि वो थोड़ा तेज चलेगा। तेरी सलामती की बरकत मीन्स तू सलामत है, तेरी जान सलामत है तो बरकत है, क्योंकि यही उसकी रोजी रोटी है। तांगा गाड़ी चलाता है, तांगा घोड़े से चल रहा है और घोड़ा अगर सलामत है तो उसकी भी बरकत है, आमदनी है। और खाजा गम मीन्स गुस्सा मत कर, गुस्से को पी जा, और गोली की चाल यानी तेज़ी से चल। तांगे में बैठी तीनों सवारियां क्लेम्स के दफ्तर की थीं। क्लेम जहां पर किया जाता है वह ऑफिस क्लेम्स के दफ्तर थी की थी। आगे बैठा सरदार कह रहा था कि उसका साठ हजार का क्लेम मंजूर हुआ है, पास हो गया है इतने का क्लेम, जिसमें से आधा पैसा उसे नगद मिलेगा और आधा जायदाद की शक्ल में, यानी उसको ज़मीन मिल जाएगी उतने की। पीछे बैठी स्त्री रो रही थी कि बेड़ा गर्क हो क्लेम मंजूर करने वालों का, जो उसका सिर्फ अट्ठारह हजार का क्लेम मंजूर किया गया।
गुजरांवाला, जो पाकिस्तान में जगह है, जहाँ से ये स्त्री आई थी, गुजरांवाला में उसके चार मकान थे। एक साढ़े तीन कनाल का बगीचा था, मतलब ये नापने की यूनिट है कनाल, तो एक साढ़े तीन कनाल का बगीचा था। बगीचा चार कनाल का होता तो उन्हें ज़्यादा रुपया मिलता। फिर वो सोचती है कि अगर उन्हें पहले पता होता तो वे आधा कनाल ज़्यादा लिख देते, जो क्लेम का फॉर्म भरा था उसमें। वे अपनी सच्चाई में मारे गए। घर में उसकी दो जवान लड़कियां हैं जिन्हें अकेली छोड़कर उसे रोज़ रोज़ बटाला, वो जगह जहाँ से आ रही है, बटाला से जलंधर, जलंधर में ऑफिस है क्लेम्स का, बटाला से जलंधर के चक्कर काटने पड़ते हैं। इसी तरह चक्कर काटते काटते उसके पति की मृत्यु हो गई और वह खुद भी बीमार रहने लगी है। कहती है, पता नहीं मुझे अपने जीते जी इन कसाईयों का पैसा देखने को मिलेगा या नहीं। कसाई कौन है? वे लोग जो इस विभाजन के जिम्मेदार हैं, क्योंकि इस विभाजन के कारण ही इतनी मारकाट हुई, इतने लोग मारे गए। तो उन्हीं के लिए कह रही है कि इन कसाईयों का पैसा, यानी जो सरकारी तंत्र है, इसका पैसा इसको मिलेगा या नहीं। आगे वह कहती है कि मुझे तो लगता है कि मैं भी इसी में मर खप जाऊंगी और मेरे बच्चे पीछे बिलखते रहेंगे। उसका लहजा ही ऐसा था कि जैसे वह बात ना करके किसी से फरियाद कर रही हो। चेहरे के भाव से लगता था जैसे अभी-अभी उसे कोई सदमा पहुंचा हो। उसी सीट पर उस स्त्री के साथ बैठे एक व्यक्ति के माथे पर त्योरियां थीं और वह खामोश बैठा था। आगे बैठे सरदार ने सहानुभूति के स्वर में पूछ लिया, माई जी अठारह हजार में से कुछ अभी मिला है या नहीं? वह स्त्री बोली, कुल छः हजार मिला है अभी। मेरा बाल बच्चों वाला घर है, छः हजार से मेरा क्या बनता है? मेरे बच्चे अच्छा खाने पीने के आदी हैं, उन पर छः छः हजार एक महीने में खर्च होते थे। और कहते हैं यह रुपया भी विधवाओं के कारण मुझे मिल गया है, इतना देकर भी उन्होंने मुझ पर एहसान किया है। और वह पल्ले से आंखें पोंछने लगी। उन्होंने कौन है यहाँ? प्रशासन के लोग, जिन्होंने उसका क्लेम मंजूर किया और इतने पैसे उसको दिए। तो उन्हें कह रही है। अब ये बात सुनकर खामोश बैठा व्यक्ति सरदार की तरफ मुड़ा और धिक्कारने की सी आवाज़ गले से निकाल कर बोला निकाल कर बोला, सच कहते हैं औरतों की अकल टखनों में होती है। टखने ये एंकल में जो एड़ी के ऊपर की तरफ जो जगह होती है, टखना। क्यों भाई, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है जो मुझे गालियां दे रहा है? स्त्री आंसू पोंछती हुई सहसा तमक उठी। मैं तुझसे तेरी जमीन जायदाद तो नहीं मांग रही हूँ, अपना जो कुछ छोड़ आई हूँ उसी का रोना रो रही हूँ।
तू अकेली नहीं छोड़ आई, हम सब अपने घर बार पीछे छोड़ आए हैं। शुक्र कर तुझे छः हज़ार रुपये तो मिल गए हैं। यहाँ हम जैसे भी हैं जिन्हें आज तक एक पाई नहीं मिली है। हमारा कसूर यही है कि मियाँ बीवी दोनों सलामत हैं। मैं अगर मर खप गया होता तो मेरे बच्चों को भी अब तक दो रोटियां नसीब हो जाती। आंखें मेरी अंधी हो रही हैं, जोड़ मेरे दर्द करते हैं। मैं जीता हुआ भी क्या मुर्दों से बेहतर हूँ? मगर सरकार के घर में ऐसा अंधेर है कि लोग इंसान की ज़रूरत को नहीं देखते, बस जीते और मरे हुए का हिसाब करते हैं। मुझे आज ये एक हज़ार ही दे दे तो मैं कोई छोटी मोटी दुकान डालकर बैठ जाऊं। मेरे बच्चों के पास तो एक एक फटी कमीज़ भी नहीं है। तो ये उस व्यक्ति का दर्द है। आप यहाँ देखिए, प्रशासन पर तंज भी है और साथ ही साथ मजबूरी भी उस विस्थापित परिवार की जिस का यह मुखिया है। अपनी अपनी तकदीर है भाई साहब, कोई किसी दूसरे की तकदीर थोड़ी ही ले सकता है। सरदार मध्यस्थता यानी बीच बचाव करता हुआ बोला, हम और आप भी दुखी हैं और यह भाई भी दुखी है। कौन यहाँ दुखी नहीं है? कोई कम दुखी है, कोई ज्यादा दुखी है। आपको साठ हजार मिल रहे हैं, आपको किस चीज का दुख है? वह व्यक्ति और कुड़ गया। मिल रहे हैं, यह भी तकदीर की बात है, सरदार बोला। क्लेम भरते हमें अकल आ गई, उसी का फल समझिए। नहीं हमें भी ये बी दस बीस हजार देकर टरका देते। आपने क्लेम ज्यादा का भरा था? उस व्यक्ति ने पूछा। तो सरदार, सरदार जी ने जवाब दिया, हमारी डेढ़ लाख की जायदाद थी, मगर हमें पता था कि अगले असली क्लेम भरेंगे तो कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा, कुछ भी हमारे हाथ नहीं लगेगा। सो वाहे गुरु का नाम लेकर हमने इस तरह फॉर्म भरा कि जायदाद की असली कीमत तो कम से कम वसूल हो ही जाए। मगर इन बेईमान बेईमानों ने फिर भी कुल साठ हजार का ही क्लेम मंजूर किया है। हम छह भाई हैं, दस दस हजार लेकर बैठे रहेंगे। अब वह स्त्री हताश भाव से कहती है, मैं इनसे इतना कहती रही पर इन्होंने मेरी एक ना सुनी, और हाथ मलने लगी, हताशा से हाथ मलने लगी। दोनों व्यक्ति सवालिया नजर से उसे देखते रहे। अब के भी क्या बात है, क्या कहती रही, क्या बात कहना चाहती है? तो स्त्री कहती है, मैं कहती रही कि जितना छोड़ आए हो उससे ज्यादा का क्लेम भरो, मगर ये ऐसे मूर्ख थे कि हट पकड़े रहे कि जितना था उतने का ही क्लेम भरेंगे। पहले ही इतने दुख उठाए, अब और बेईमानी का बेईमानी क्यों करें? आज ये मेरे सामने होते तो मैं पूछती कि बताओ बेईमानी करने वाले सुखी हैं या हम लोग सुखी हैं? लोगों ने जितना छोड़ा था उससे दुगना तिगुना वसूल कर लिया और मैं बैठी हूँ छह हजार लेकर। हाय, इन लोगों ने तो मेरे बच्चों को भूखों मार दिया। और अब तो वह जोर जोर से रोने लगी।
उसके साथ बैठे व्यक्ति ने दूसरी तरफ मुंह करके माथे पर हाथ रख लिया। सरदार फिर सहानुभूति प्रकट करने लगा, रोने से कुछ नहीं होता माई, जो लिखा है उसी से संतोष कर। अब वो कुड़कर बोलती है, रोती रहती है और कहती है, संतोष करने को एक मैं ही रह गई हूँ क्या? सारी दुनिया मौज करे और मैं संतोष करके बैठी रहूं। माई के साथ बैठा व्यक्ति उतावला होकर बोला, अरे जल्दी पहुंचो भाई, इतना आहिस्ता क्यों चला रहे हो? साधु सिंह झुंझलाकर बार बार लगाम को झटके दे रहा था, मगर घोड़े की चाल में फर्क नहीं आ रहा था। अब वह लगाम का सिरा जोर जोर से उसकी पीठ पर मारने लगा। तेरी अफसर की ऐसी की तैसी, तेरी पूंछ पर ततैया काटे, चल पुत्रा चल, जल्दी चल। मगर ततैये यानी जो वैस पुत्र है येलो भी, उसके डर से भी अफसर की चाल तेज नहीं हुई। क्लेम्स के दफ्तर के बाहर उन लोगों को उतारकर लौटते हुए साधु सिंह को एक भी सवारी नहीं मिली। वह काफी देर तक मार्केट के मोड़ के पास रुका रहा, मगर तीनों सड़कों में से किसी पर भी उस वक्त कोई इंसान चलता दिखाई नहीं दे रहा था। तेरह नंबर दुकान के साये में तो एक रिक्शे वाले सोए हुए थे। तेरह नंबर का सरदार अंदर बर्फ कूट रहा था। साधु सिंह का मन हुआ कि सरदार से एक गिलास शिकंजवी, जो नींबू पानी, बनवा कर पी ले और कुछ देर रिक्शा वालों के साथ वहीं रिक्शा वालों के पास ही एक तरफ लेटा रहे। मगर तांगा खड़ा करने के लिए वहां कोई छायादार जगह नहीं थी और ना ही नज़दीक कोई चह बच्चा था। चह बच्चा कहते हैं ऐसी जगह ईंट और सीमेंट की बनी होती है चौकोर सी, उसके अंदर पानी भर के घोड़े वगैरह के लिए रखा जाता है। घोड़े वगैरह उस जगह पानी पी सकते हैं, हौज सी होती है। चह बच्चा था जहाँ से घोड़े को पानी पिला सके। घोड़ा गर्मी के मारे हूक रहा था, परेशान हो रहा था, दर्द से आवाज़ें निकाल रहा था, हूकना, परेशानी से आवाज़ निकालना, बार बार जबान बाहर निकाल रहा था। साधु सिंह की जेब में जो सत्रह आने थे वे भी हिसाब से अब उसके अपने नहीं थे, क्योंकि घोड़े के लिए चारा खरीदने के लिए कम से कम दो रुपए चाहिए थे। तो अब वो शिकंजी तो पी नहीं सकता। उसने जबान से होठों को गीला किया और घोड़े का रुख शहर की तरफ करा दिया। लंबी सीधी वीरान सड़क पर वह अकेला तांगा चल रहा था। आसपास के पेड़ भी गर्मी से परेशान सिर झुकाए खड़े थे। फिर भी ना जाने किन झुरमुटों में बैठी कुछ चिड़ियाएं बोल रही थी, जी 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 जी। साधु सिंह लगाम ढीली छोड़कर पीछ, पीछे की सीट पर अधलेटा सा हो रहा। उसका मन उस समय उस आम के पेड़ की डालों के गिर्द मंडरा रहा था जो उसने बड़े चाव से अपने आ, जो उसका घर था, पतोकी के घर के आंगन में लगाया था। नौ रुपये महीने का वह मकान बरसों के परिचय के कारण अपना मकान ही लगता था। नौ रुपये उस महीने का किराया था। हीरा ने, जो साधु सिंह की पत्नी थी हीरा, हीरा ने कितनी ही बार कहा था कि पराए घर में पेड़ लगा रहे हो, पाल पोस कर एक दिन दूसरों के लिए छोड़ जाओगे। अब ये साधु सिंह को जो कुछ याद आ रहा है उसके बारे में आगे लिखा है। तो फ्लैशबैक में अब कहानी चलेगी, जो कुछ साधु सिंह को याद आता है वो हम पढ़ेंगे। मगर तब यह कहाँ सोचा था कि यह घर इस तरह छूटेगा कि जिंदगी भर उसके पास से गुजरना तक नसीब ना होगा। आम का पेड़ इन दिनों खूब फल फूल रहा होगा, ऐसा साधु सिंह सोच रहा है। और फिर उसे ख्याल आता है हीरा और हीरा। उस साल पेड़ पर पहली बार फल आया था, पुरानी याद। फल आने की खुशी में उसने न जाने कितनी कच्ची अंबियां खा डाली थी। क्यों जानबूझकर दांत खट्टे करते हो, हीरा चिढ़ती। यह अपने पेड़ का फल है जानी, इसे खाकर दांत खट्टे नहीं होते। और हीरा के अध खिले यौवन को वह गाढ़े आलिंगन में समेट लेता। आम हरे से पीले और पीले से सुर्ख हो आए थे जब बलवा शुरू हुआ। बलवा अर्थात दंगा, राइट्स। पत, पतोकी की हर गली में खून बहने लगा। आधी रात को बलवाई जो दंगाई थी उसके महल्ले महल्ले में भी घुस आए थे। जब उनके घर का दरवाज़ा तोड़ा गया तो वह हीरा को साथ सटाए दम साध कर चारपाई पर पड़ा था। उन्होंने जल्दी से पिछवाड़े की तरफ कूद जाने का निश्चय किया। वह तो झट से कूद गया, मगर हीरा दो चार बार उचक कर भी कूद नहीं पाई थी। और इससे पहले कि वह फिर एक बार साहस करती, किसी हाथ ने उसे पीछे खींच लिया, अर्थात बलवाइयों के हाथ लग गई थी वो। तो यहाँ साधु सिंह तो बाहर निकल ही चुका था। वह वहाँ से भागता हुआ खेत, रेल की पटरियाँ, ना जाने क्या क्या जो है वो पार करते हुए स्टेशन पहुँचा। अंधेरा, खेत और रेल की पटरियाँ, बेजान हाथ पैर और भूख, टिकट, कूपन, कार्ड और नंबर। अब वहाँ पर जो फॉर्म भरा जाता है, क्योंकि अब भारत जाने की ट्रेन में उसे सवार होना था, स्टेशन पे उसका नाम वगैरह लिखवाया गया और क्लेम का फॉर्म भरा गया। तो उसी के बारे में अब आगे हम देखेंगे। नाम साधु सिंह, वल्द मिल्खा सिंह। वल्द अरबी का शब्द है, इसका अर्थ होता है बेटा, तो सन ऑफ हम इंग्लिश में कहते हैं साधु सिंह सन ऑफ मिल्खा सिंह। कौम यानी क्या कास्ट है, खत्री। ज़मीन जायदाद कोई नहीं, रुपया पैसा कोई नहीं। क्लेम क्वेश्चन मार्क, क्या क्लेम?
अब वह सोच रहा है क्लेम, उसमें मैं क्या लिखता, मन में सोच रहा है उसका वह आम का पेड़ जिसके पकने की उसे बेसब्री से इंतज़ार, उसने बेसब्री से इंतज़ार किया था और जिसकी अंबियाँ खा खा कर उसने अपने दांत खट्टे किए थे, उस पेड़ की छाया में उसे भविष्य के जो साल बिताने थे, क्या उसका क्लेम? फिर वह सोचता है उस घर की अपनी एक ख़ास तरह की गंध थी जो कपड़ों की गांठ से लेकर आंगन की दीवारों तक हर चीज़ में समाई रहती थी, वह गंध, उसका क्लेम। और वे रातें जो आंगन में लेटकर आसमान की ओर ताकते हुए बितानी थी, बीतती थी, क्या उन रातों का क्लेम? और आने वाली ज़िंदगी के वे सब मंसूबे, वे सब उसकी इच्छाएं जो उस घर की दहलीज के अंदर बाहर जाते हुए मन में उठा करती थी। हीरा, बता पहले तेरे लड़का होगा या लड़की? फिर इसे अपनी वाइफ के साथ, अपनी पत्नी के साथ की भी बातें याद आ रही हैं। हाय शर्म करो, कैसी बात करते हो। अच्छा मैं बताऊं, पहले तेरे एक लड़की होगी, फिर दो लड़के होंगे, फिर एक लड़की होगी। मैं इस तरह से वो आगे उनके आपस में संवाद होते हैं। मैं उसे इसी तरह चीकुटी काटूंगा और वह इसी तरह चीख उठेगी। वह स्पर्श, वह सिहरन, वह कल्पना, वह भविष्य, क्या उसका क्लेम? वह स्पर्श प्रश्न चिन्ह, वह सिहरन प्रश्न चिन्ह, वह कल्पना प्रश्न चिन्ह, वह भविष्य। साधु सिंह वल्द मिल्खा सिंह, कौम खत्री, नंबर प्रश्न चिन्ह, क्लेम प्रश्न चिन्ह। आम का पेड़ अब बड़ा हो गया होगा, घर की दीवारों की गंध पहले से बदल गई होगी और हीरा आज उसकी गोद में ना जाने किसके बच्चे होंगे। साधु सिंह सोच रहा है और सोचते सोचते अब वह सीधा होकर बैठ गया। तांगा धोबी मोहल्ले में पहुंच गया था। चारों तरफ हर चीज भी, हर चीज अब भी ऊँग रही थी। उसने लगाम को लगातार कई झटके दिए। घोड़े की गर्दन थोड़ा ऊपर उठी, फिर उसी तरह झुक गई। अड्डे पर पहुंचकर साधु सिंह ने घोड़े को चह बच्चे से पानी पिलाया और सीट के नीचे से चारा निकालकर उसके आगे डाल दिया। घोड़ा चारे में मुंह मारने लगा और साधु सिंह उसकी पीठ पर हाथ फेरने लगा। तेरी बरकत रही अप्सरा, तो अपने पुराने दिन फिर आएंगे। खा ले, अच्छी तरह पेट भर कर खा ले, अपने सब क्लेम तुझी को पूरे करने हैं, तेरी जान की खैर। और अप्सरा गर्दन लंबी किए चुपचाप चारा खाता रहा। तो यह थी कहानी क्लेम, और इस कहानी का वाचन मैं अल्पना वर्मा कर रही थी। आशा करती हूँ यह कहानी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और साथ ही साथ कहानीकार का उद्देश्य भी आपको स्पष्ट हो गया होगा। किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स में मुझे लिखकर बता सकते हैं। धन्यवाद।